Hey guys welcome to the channel we back और गाइस आज मैं पूरी we back family के बारे में बहुत सी कुछ बातें सोच रहा था, मैं थोड़ा इमोशनल भी हो गया था, लेकिन फ्रेंड्स मुझे इसीलिए थैंक्स बोलना था आप सभी को कि आपने बहुत सारा प्यार दिया। आप सब नहीं होते तो इतने जो व्यूज़ आते हैं, इतने जो प्यार मिलता है आपकी तरफ से, वो शायद नहीं मिलता। तो थैंक्स अ लॉट बोलना चाहूँगा पूरी we back फैमिली को। हाँ जानता हूँ थैंक्स वर्ड बहुत छोटा है, लेकिन फ्रेंड्स आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो भी बहुत सीरियस है, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि आपको चाहिए होता है meltan, या फिर मैं कहूँ तो meltan बॉक्स, जिसके थ्रू आप meltan गेट कर सकते हैं। आपके बहुत से मैसेजेस आते हैं, आपके बहुत से कमेंट्स आते हैं, ब्रो meltan बॉक्स कैसे गेट करें उस पर वीडियो बनाओ, meltan कैसे कैच करें उस पर वीडियो बनाओ। मैं आपको बता दूं, अगर आपको meltan बॉक्स चाहिए आपके आज सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, लेकिन उससे भी एक बड़ा मैं कहूँ तो डाउट है वो भी आज आपका क्लियर हो जाएगा। सो फ्रेंड्स आपको बता दूं मैं, अगर आपको meltan चाहिए तो आपको निंटेंडो स्विच की जरूरत पड़ेगी। अगर आप Pokemon GO खेलते हैं उसमें अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो वहां पर निंटेंडो स्विच का ऑप्शन आता है, और अगर उस पर आप टैप करेंगे तो आप Pokemon GO और निंटेंडो स्विच को दोनों को ही कनेक्ट कर लेते हैं। तो वो दोनों ही जैसे कनेक्ट हो जाएंगे और पोकेमोन आप दोनों में ही ट्रांसफर करेंगे तो उसके थ्रू एक छोटी सी प्रोसेस होती है फ्रेंड्स, वो मैं अभी आपको लाइव नहीं बता सकता हूं। तो वो एक छोटी सी प्रोसेस होती है, उसके बाद आप meltan बॉक्स आपके Pokemon GO के अंदर आ जाता है फ्रेंड्स, और उसे जब आप ऑन करेंगे तो 30 मिनट तक meltan आपके स्पॉन होते रहेंगे और आप उन्हें कैच कर सकते हैं और शाइनी भी मिल सकता है उसी के थ्रू। फ्रेंड्स जिनके पास भी meltan है और Melmetal है वो इसी थ्रू कैच करा है उन्होंने और उसी के थ्रू उन्होंने meltan को इवॉल्व भी किया है। सो फ्रेंड्स आपके शायद डाउट क्लियर हो जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आप ये ट्राई करते हैं कि मेरे पास भी meltan बॉक्स हो, मैं बता दूं मेरे पास भी पर्सनली निंटेंडो स्विच नहीं है, एक्सपेंसिव भी है तो मैं अभी बाय नहीं कर सकता हूं। अगर मैं इन फ्यूचर बाय करूंगा meltan बॉक्स आपको प्रोवाइड कर सकूं, लेकिन अभी रिसेंट मेरे पास नहीं है फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आपको बहुत से मैसेजेस आते होंगे कि आप अपनी आईडी दे दें, Pokemon GO की पासवर्ड दे दें, तो मैं आपके Pokemon GO में meltan बॉक्स ट्रांसफर कर दूंगा। मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट शो कर रहा हूं, अभी आपको एक स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा जहां पर मैसेजेस डिलीट, मैसेजेस डिलीट का दिख रहा होगा। फ्रेंड्स मैं बता दूं, मुझे पर्सनली ये मैसेज आए थे, मैं किसी एक Pokemon GO ग्रुप में था पहले, मैं जनवरी की बात कर रहा हूं, अभी की बात नहीं कर रहा हूं। जनवरी में मुझे मैसेजेस आए थे कि आप अपनी Pokemon GO का आईडी और पासवर्ड दे दें मुझे और मैं आपको meltan बॉक्स प्रोवाइड कर दूंगा। सो फ्रेंड्स जस्ट मुझे ये मैसेज आया तो मैं थोड़ा एक्साइटेड हुआ था, लेकिन हाँ मैंने थोड़ा माइंड का यूज़ किया और मैंने देखा कि ये मुझसे आईडी मांग रहा है और पासवर्ड भी मांग रहा है, तो वो मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगा। अगेन मैं बोल दूं, उसने थोड़े ही दिनों बाद मैंने उसे मना कर दिया कि मैं अपना पासवर्ड नहीं दे सकता, तो उसने सारे मैसेजेस थोड़े ही दिनों बाद हटा दिए वहां से, नहीं तो मैं आपको वो शो करके बता सकता था, लेकिन अभी मेरे पास यही स्क्रीनशॉट अवेलेबल है। सो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आपको डिस्कॉर्ड पर, इंस्टा पर, मैं और कहूं तो व्हाट्सएप पर, सभी जगह जहां भी आप अवेलेबल होते हैं, फेसबुक पर आपको ऐसे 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 मैसेजेस आते हैं। और मैं कहूं मोस्ट ऑफ ये अदर कंट्रीज के होते हैं, ना कि इंडिया के। तो वो आपको मैसेज करते हैं सिंपली और आपसे आईडी मांग लेते हैं। कुछ लोग मैसेजेस में आ जाते हैं, वो थोड़े एक्साइटेड ज़्यादा हो जाते हैं और अपनी आईडी दे देते हैं फ्रेंड्स, जस्ट पासवर्ड भी दे देते हैं और उनका वो आईडी उन्हें कभी नहीं मिलती है। लेकिन फ्रेंड्स मैं इस वीडियो में यही कहना चाहूंगा, आप अपनी आईडी किसी से भी शेयर ना करें। कुछ दिनों ही पहले मुझे एक कमेंट आया था, उसमें आप देख सकते हैं कमेंट मैंने अभी आपको शो भी किया है कि ब्रो आप डिस्कॉर्ड पर आपके नाम और लोगों से कोई सभी से पासवर्ड मांग रहा है Pokemon GO के। तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, ये मैं नहीं होता हूं, कोई और होता है। और मैं कहूं तो और भी किसी यूट्यूबर के थ्रू भी कोई आपको ऐसे मैसेजेस कर सकता है। तो प्लीज़ किसी को भी आईडी शेयर ना करें। मैं अगर गिववे रखता हूं तो मैं पर्सनली इंस्टा पर जाता हूं उसके और वहां पर उसके डीएम में जाके उसके पासवर्ड मांगता हूं ताकि वो कहीं लीक ना हो सके। और मैं अगेन उसको जब आईडी रिटर्न करता हूं तो मैं उससे ये कह भी देता हूं कि ब्रो आप चाहें तो अपने पासवर्ड यहाँ दूसरे पासवर्ड लगा सकते हैं, मैं उसे ऐसा बोल भी देता हूं। तो फ्रेंड्स मैं आपसे यही बोलना चाहता था, प्लीज़ ऐसा ना करें और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस बहकावे में ना आए कि आपसे कोई मांगता है तो आप उसे जाकर सिंपल सा दे दें अपनी आईडी। बहुत मेहनत लगती है, बहुत मेहनत लगती है Pokemon GO के लेवल को इंक्रीज करना। विदाउट स्पूफ आप कितनी मेहनत करते हैं, स्पूफ भी कर लेते हैं फिर भी कितनी मेहनत लगती है, कितनी सारी मैं कहूँ तो आपकी यादें होती हैं Pokemon GO की आईडी के साथ। मेरी भी बहुत सारी हैं, मुझे भी दुख होता है जब ऐसे मैसेजेस आते हैं, मुझे ईमेल पे भी ऐसे मैसेजेस आते हैं। सो फ्रेंड्स मैं यही कहना चाहूँगा, आप इस बहकावे में ना आए। अगर आपको meltan चाहिए होता है तो एक मैं आपको बता दूं कि सिंपल सा एक नॉर्मली टास्क मिलता है आपको, जब भी आप Pokemon GO को स्टार्ट करते हैं उसके थ्रू आप meltan गेट कर सकते हैं, जो मैं अभी आपको शो भी कर रहा हूं स्क्रीन पर। सो फ्रेंड्स यही बोलना चाहूंगा इस वीडियो की एंडिंग में मेरी पूरी we back फैमिली से, प्लीज आप सपोर्ट जो देते हैं मेरी एक एक बात को ध्यान से सुनना भी करें और मोस्ट ऑफ टाइम मैं जानता हूं आप मेरी बातों को ध्यान से सुनते भी हैं। सो फ्रेंड्स मैं यही बोलना चाहूंगा, इस वीडियो को प्लीज़ और शेयर करें, कहीं भी आप शेयर कर सकें प्लीज़ शेयर करें, ताकि और किसी का भी आईडी अगर वो हैक हो सके तो उससे वो बच जाए और उसकी जो मेहनत है वो वेस्ट ना जाए। सो होप कि नेक्स्ट आप ऐसा कभी भी ऐसा कुछ मैसेजेस आए तो उन्हें तुरंत ऐसा जवाब दें कि मैं अपनी पासवर्ड किसी से शेयर नहीं करूंगा। सो फ्रेंड्स वीडियो बहुत सीरियस थी और हाँ अगेन एक बार और थैंक्स बोलना चाहूँगा। क्यों मैं ऐसा लग रहा है आज मैं आपको थैंक्स बोलूं, पर हाँ बोलना चाहूँगा, आप समझ सकते हैं। सो फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए we back फैमिली को we back की तरफ से बाय।